Bhairav, तुम सत्य को देखो और देखो कि कौन है तुम्हारे सामने। पहचानो उन्हें, महाशक्ति है वो, तुम जिससे युद्ध करने के लिए उतावले हो रहे हो। भैरव, ज्वालामुखी के मुख में प्रवेश क्यों करना चाहते हो तुम?
जो स्वयं ज्वालामुखी हो, जिसकी तपाग्नि से धरती थर्राती हो, उसके क्रोध के लावा का स्पर्श मात्र किसी को भी भस्म कर सकता है। बुद्धिमानी इसी में है कि मेरे मार्ग से हट जाओ, अन्यथा परिणाम तुम्हें ज्ञात है। वैसे तुम हो कौन जो महातपस्वी भैरव को रोकने का दुस्साहस कर रहा है?
मैं तो प्रभु श्री राम भक्त हनुमान हूं।
हनुमान? कोई भी वानर स्वयं को हनुमान पुकारेगा और मैं मान लूंगा। हटो मेरे सामने से।
भूल कर रहे हो तुम, वही भूल जो प्रकांड पंडित होकर रावण ने किया था। अपना और अपने कुल का सर्वनाश कर बैठा रावण। इसलिए तुम सत्य को समझो और अपने भीतर के अहंकारी रावण को मिटाकर माता की दिव्यता को पहचानो। तुम उनकी शरण में जाओ, तुम्हारा उद्धार होगा। माता आदि शक्ति की स्वरूप है। त्रिशक्ति माता लक्ष्मी, माता सरस्वती और माता दुर्गा, तीनों के अंश उनमें समाहित हैं। देखो उन्हें, पहचानो उन्हें।
त्रिलोचन कुटुंबिनी त्रिपुर सुंदरी माश्रये कदम्ब वनवासिनी कनकवल्लकी धारिणी महार्हमणिहारिणी।
ओम श्री वैष्णवी नमः। ओम श्री वैष्णवी नमः। ओम श्री वैष्णवी नमः। ओम श्री वैष्णवी नमः।
स्वामी, क्षमा व्यक्ति को सुधार करने में सक्षम बनाती है, उसे ग्लानि से मुक्ति दिलाती है।
ओम श्री वैष्णवी नमः।
आइए, आप भी श्रीधर भैया से क्षमा मांग लीजिए।
सत्य कहा आपने, किंतु आप अभी निकट जाकर श्रीधर की ध्यान समाधि भंग नहीं कर सकते।
आप यहां बैठ जाइए।
आओ बापू, यहाँ पर बैठ जाओ।
मैं तुम्हारी अद्भुत भक्ति देखकर भाव विभोर हूँ श्रीधर।
भैरव, आशा है कि तुम समझ गए होगे और अपनी भूल सुधार कर प्रायश्चित करना ही एकमात्र उपाय शेष है तुम्हारे लिए।
सब समझ गया मैं।
उचित है। फिर यहां तो मेरा कार्य संपन्न हुआ।
संपन्न है, अलौकिक है, दैविक है। अब तक बस इतना ही समझा था मैंने, किंतु अब समझ में आया कि वो अति विशेष है। और जैसा आपने कहा उससे तो लगता है सर्वोच्च शक्ति है ये, जिनकी शक्ति पर संसार आधारित है। और यदि वो सर्वोच्च शक्ति हैं, अति विशेष हैं, तब तो मुझे किसी भी अवस्था में पीछे नहीं हटना चाहिए। इन्हें अपने अधीन कर ही अपनी साधना संपन्न करनी चाहिए, क्योंकि इस शक्ति को अपने अधीन कर सिद्ध करूंगा अपनी साधना को। कोई मूर्ख ही होगा जो अब पीछे हटेगा। अब शक्ति को अपने अधीन कर ही वापिस यहां से जाऊंगा।
विनाश काले विपरीत बुद्धि। शक्ति के लालच ने तुम्हारी दृष्टि और बुद्धि दोनों हर लिए हैं। तुम्हारे सोचने समझने की शक्ति छीन ली है और ये समझ नहीं पा रहे हो तुम, जो माता के सामने शीश झुकाते हैं शक्ति का वरदान भी वही प्राप्त करते हैं, और जो अपने अहंकार का मुकुट पहनकर माता के सामने अधर्म के पथ पर बढ़ते हैं उनका अहंकारी शीश कट ही जाता है।
कटना हो तो कट जाए, किंतु ये शीश किसी के आगे झुकेगा नहीं, न तुम्हारे आगे न तुम्हारी माता वैष्णो देवी के आगे।
अहंकार सत्य को जान पाने की शक्ति को क्षीण कर देता है, शक्तिशाली को दुर्बल बना देता है और वो निरंतर स्वयं सर्वनाश की ओर बढ़ता जाता है।
जय श्री राम।
आगे तो बढ़कर ही रहूंगा मैं।
जय श्री राम। मेरे समक्ष इतने समय टिकने वाला असाधारण शक्ति का स्वामी तो अवश्य है, किंतु अब इसे अपने बल का परिचय देना ही होगा।
दूंगा, इसका दंड अवश्य दूंगा।
दंड के पात्र तो तुम बन रहे हो भैरव, किंतु उसकी आवश्यकता नहीं। तुम अभी भी दूसरा चुनाव कर सकते हो। माता की भक्ति में जो शक्ति है वो और कहीं नहीं।
ओम श्री वैष्णवी नमः। ओम श्री वैष्णवी नमः। ओम श्री वैष्णवी नमः।
अब वो समय आ गया है जब संसार भक्त की भक्ति की शक्ति का प्रत्यक्ष उदाहरण देखेगा।
ओम श्री वैष्णवी नमः। ओम श्री वैष्णवी नमः।
मैं अपना चुनाव कर चुका हूं, अब नहीं रुकूंगा मैं।
इस प्रकार भैरव बार बार हनुमान जी पर वार करता जा रहा था और हनुमान जी हर बार उस वार को टाल रहे थे और इसी तरह ये युद्ध कई प्रहर तक चला, जिसका अंत किसी को दिखाई नहीं दे रहा था।
किंतु ganesh ji, भैरव हनुमान जी के समक्ष इतनी देर टिका कैसे? उसकी शक्ति का स्रोत क्या था?
भैरव तांत्रिक साधक था, तंत्र मंत्र की साधना का अभ्यस्त, और ऐसे ही अनेकों वर्षों तंत्र की साधना कर भैरव ने स्वयं को इतना शक्तिशाली बना लिया था। इसीलिए हनुमान जी के वार भी सह पा रहा था वो। किंतु इन सब से परे माता का ध्यान तो अपने परम भक्त श्रीधर पर था, जिसकी भक्ति से एक और चमत्कार होने वाला था और भैरव एक और भूल करने जा रहा था।
तुम क्या करने जा रहे हो वो भली भांति ज्ञात है मुझे, और उसका क्या उत्तर देना है वो भी मुझसे छिपा नहीं है। प्यास लग रही है, किंतु यहां तो दूर दूर तक जल की बूंद भी नहीं है।
अब और प्रतीक्षा नहीं।
ये बाण, ये मेरी ओर आ रहा है। नहीं नहीं नहीं, ये मेरा भविष्य नहीं हो सकता।
कहां से आया ये बाण?
त्रैलोक्य पूजित देवी कमले विष्णु वल्लभे यथा त्वमचल कृष्णे तथा भव मयि स्थिरा।
अद्भुत है आपकी लीला मां। भक्त को प्यास लगी थी तो माँ ने तो नदी ही बहा दी।
किंतु ganesh ji, महाबली हनुमान तो उनके बल और दृढ़ता के लिए विख्यात हैं। कुछ ही क्षण का ये युद्ध उन्हें थका कैसे सकता था कि उन्हें प्यास लग गई?
माता की लीला से कुछ भी संभव है। हनुमान जी का थकना एवं उनका प्यास लगना माता की लीला के लिए अनिवार्य था।
अब प्रतीक्षा क्यों लांगुरिया जी? प्यास बुझाकर स्वयं को तृप्त कीजिए।
धन्यवाद माता, धन्यवाद। माता, इस नदी का बहाव तो आपके बहते केशों के समान है। भक्त के लिए इस नदी को उत्पन्न करने हेतु आपको कोटि कोटि धन्यवाद माता। ये नदी आपकी ममता का प्रमाण है।
इस नदी को बाल गंगा के नाम से पुकारा जाएगा, बाल गंगा के नाम से पुकारा जाएगा, या बाण के कारण उत्पन्न होने के कारण ये जगत में बाण गंगा के नाम से विख्यात होगी। इतना ही नहीं, महाबली हनुमान की प्यास संसार के सभी भक्तों की भक्ति की प्यास का प्रतीक है और उन्हें तृप्त करना मेरा कर्तव्य है। अपितु जो भक्त श्रद्धा से इसमें डुबकी लगाएगा उसके सभी पाप मिट जाएंगे।
जय माता दी, जय माता दी, जय माता रानी की, जय माता रानी की, जय माता रानी की, जय माता रानी की, जय माता रानी की।
नहीं नहीं, स्वयं को इस जल से दूर रखेगा भैरव।
माता का आशीर्वाद तो वही पाता है जो उसे पाना चाहता है। ये दोनों ही अपने पथ पर अडिग हैं मां। किंतु मां, पृथ्वी और आकाश का भेद है दोनों में। एक ओर भक्ति के सागर में डूबा श्रीधर है तो दूसरी ओर ये भैरव, ये अडिग है कुपथ पर चलने के लिए, जिसके कारण ये अपना सर्वस्व नाश करने जा रहा है। माता, जब ये कुछ समझना ही नहीं चाह रहा तो आप इसे इतने अवसर क्यों दे रही हैं? माता, यदि आपकी इच्छा हो तो मात्र आप अपनी दृष्टि से ही इसका वध कर सकती हैं। माता, यदि आप मुझे आज्ञा दें तो मैं अभी इसका अंत कर देता हूं।
नहीं श्री राम भक्त हनुमान, उसे अपने भविष्य की, अपने सर्वनाश की झलकियां तो दिखाई दे रही हैं, किंतु वो रुक नहीं रहा। अर्थात उसका अंत निकट है, किंतु अभी भी उसके पापों की गागर भरी नहीं है।
ओम श्री वैष्णवी नमः। ओम श्री वैष्णवी नमः।
मुझे प्रतीक्षा करनी होगी भैरव के पापों की गागर भरने की भी और श्रीधर की तपस्या पूर्ण करने की भी। तभी मैं दुष्ट को उसकी दुष्टता का दंड और एक भक्त को उसकी भक्ति का फल दे सकती हूँ। इसलिए इस माँ का कठिन कर्तव्य है अपनी प्रतीक्षा के अंत तक एक को उद्दंडता करते देखना और दूसरे को घोर तपस्या करते। और जब तक वो दिन नहीं आता तब तक मैं स्वयं अपने आराध्य श्री राम की तपस्या में लीन रहूंगी। तब तक आप भैरव को रोक लेंगे ना हनुमान जी?
अवश्य माता, आपका आदेश ही तो मेरा कर्तव्य है। आप निश्चिंत होकर तपस्या कीजिए, मैं भैरव को आपके निकट नहीं पहुंचने दूंगा, उसे तो मैं रोक कर रखूंगा।
धन्यवाद श्री राम भक्त हनुमान जी, किंतु ऐसा तभी तक संभव है जब तक उसका विनाश काल नहीं आ जाता। जैसे ही वो आगे बढ़ सकेगा समझ जाइएगा कि उसका अंत काल आ गया है।
ओम श्री वैष्णवी नमः। ओम श्री वैष्णवी नमः।
जय श्री राम। भैरव, जब तक तुम्हारे पापों की गागर भर नहीं जाती, माता का ये लांगुरिया पहरेदार तुम्हें माता की ओर एक पग भी बढ़ाने नहीं देगा। जय श्री राम।
और फिर भैरव ने जितनी भी बार जिस भी पथ से त्रिकुट पर्वत पर चढ़ने का प्रयास किया, सदा हनुमान जी को सामने पाया और ये भैरव स्वीकार न कर सका और उसने महाबली हनुमान जी के साथ घमासान युद्ध आरंभ कर दिया।
जय श्री राम। जय श्री राम।
वहीं भक्त श्रीधर अपनी ध्यान समाधि में लीन थे और माता वैष्णो देवी घोर तपस्या में। ऐसा नौ माह तक चलता रहा।
वहां उस दिव्य प्रकाश के निकट जाना है मुझे।
जय श्री राम।
मैंने कहा ना, भैरव पराजय स्वीकार करने वालों में से नहीं।
मैं तुम्हें तब तक आगे नहीं जाने दूंगा जब तक स्वयं माता की इच्छा नहीं होगी।
भैरव जो करता है अपनी इच्छा से करता है।
किंतु ऐसा तभी तक संभव है जब तक उसका विनाश काल नहीं आ जाता। जैसे ही वो आगे बढ़ सकेगा, समझ जाइएगा कि उसका अंत काल आ गया है।
शक्ति पाएगा भैरव, सर्वशक्तिशाली बन जाएगा भैरव। कुछ भी हो जाए, असंभव को संभव बनाएगा भैरव, अपार शक्ति पाएगा भैरव।
जय श्री राम।
भैरव, तुम्हारे पापों की गागर भरकर छलक रही है, इसलिए अंतिम बार कह रही हूं, अपना अंत नहीं चाहते तो अभी भी पीछे हट जाओ।
भैरव, अभी भी समय है, माता के चरणों में अपना शीश झुकाओ।
मैंने कहा ना, भैरव का शीश कट सकता है, झुक नहीं सकता। साधक भैरव साधना पूर्ण करेगा, तुम्हारी शक्ति पाकर सर्वशक्तिशाली बनेगा।
कोई नहीं रोक सकता मुझे, कोई नहीं।
विचित्र थी ये घटना। वो शक्ति का लालची जिस शक्ति के बल पर आगे बढ़ रहा था, उसके स्रोत से भी अनभिज्ञ था और अपार शक्ति की दात्री पर ही प्रहार के लिए उन्मत्त था।
संकेत मिल रहे हैं, स्वामी की तपस्या संपन्न होने ही वाली है।
मैं मैं अभी जाकर सभी को सूचित करता हूँ।
मेरा त्रिशूल ही पर्याप्त है तुम्हें अधीन करने के लिए। हाँ? नहीं, ये नहीं हो सकता, मेरा वध नहीं हो सकता।
जाने नहीं दूंगा इस अलौकिक शक्ति को।
मति भ्रष्ट हो गई मेरे पड़ोसी श्रीधर की। कहता है माता कन्या के रूप में उसके घर आई थी और माता ने उसे साक्षात दर्शन देने का वचन भी दिया है।
भक्ति से कुछ भी पाना संभव है, किंतु जिसके भीतर पाप हो वो पाता नहीं, केवल खोता है।
माँ,
माँ, माँ।
अब कहाँ जाएंगी माता? उस भक्त के निकट जिसने सदा निष्ठा से माता की पूजा आराधना की है, या उसके पास जिसने अभी अपने अंतिम समय में माता के वास्तविक स्वरूप को पहचाना है?
अंततः आपने मेरी बात सुन ली। अपने इस भक्त को पूर्ण स्वरूप के दर्शन देकर आपने कृतार्थ कर दिया मुझे।
माँ, समय रहते अपने अहंकार को त्याग देता, अपने विवेक को जागृत करता, अपना शीश आपके आगे झुका लेता तो मेरा शीश कटता नहीं। सत्य तो ये है माँ, मेरी मृत्यु का मुझे कोई दुख कोई शोक नहीं, अपितु मुझे तो अपार सुख का अनुभव हो रहा है कि मुझे आपके हाथों से मृत्यु प्राप्त हुई। माँ, मेरे पापों का प्रायश्चित हो गया, मैं धन्य हो गया माँ। दुख है तो बस इस बात का कि सदा संसार मुझे पापी अधर्मी के नाम से जानेगा। सब मुझे आपके शत्रु के रूप में पहचानेंगे, मुझे मेरी दुष्टता मेरी मूर्खता से पहचानेंगे। अपने इस मूर्ख पुत्र को क्षमा कर दीजिए।
तुम्हें नहीं, तुम्हारे अहंकार भरे शीश को खंडित किया है मैंने, तुम्हारे पाप का अंत किया है, किंतु तुमने मुझे मां पुकार कर स्वयं को मेरी क्षमा का और मेरे आशीर्वाद का पात्र बना लिया है और अपने ऊपर हुए कलयुग के प्रभाव को मिटा दिया है। इसलिए मैं तुम्हें क्षमा करती हूँ। मैं तुम्हारी भक्ति से अत्यंत प्रसन्न हूँ श्रीधर। तुम्हें मनचाहा वरदान देना चाहती हूँ, मांग लो जो भी इच्छा।
माँ, आपके दर्शन मिल गए, जो मांगा था वो मिल गया इस भक्त को। अब और कुछ कहाँ चाहिए मुझे?
यदि आज भी श्रीधर ने माता से कुछ नहीं मांगा तो माता का आविर्भाव कैसे होगा? मेरी माता की कलयुग में स्थापना कैसे होगी?
कलयुग के आगमन पर आपकी भक्ति में आप ही का एक भक्त आपको पुकारेगा, तब आपका आविर्भाव होगा और वही भक्त त्रिकूट पर्वत पर आपको आपका विशेष धाम प्राप्त करने में सहायक बनेगा।
प्रभु श्री राम ने मुझे जो वरदान दिया था वो तो तभी पूर्ण होगा जब मेरा भक्त श्रीधर मुझे रोकेगा। अन्यथा जब प्रभु कलयुग में कल्कि अवतार धारण कर अवतरित होंगे तो मैं उनसे भेंट करने में असमर्थ हो जाऊंगी। क्या ऐसा कुछ नहीं जिसकी तुम्हें इच्छा हो, जो तुम मुझसे मांग सकते हो?
माँ, आप तो अपने भक्त की झोली बिन मांगे ही सुख समृद्धि से भर देती है। ऐसे में भला कुछ और मांगने की क्या आवश्यकता है? आपकी ममता और कृपा से भरे आपके आंचल की छांव सदा हम पर बनी रहे, इससे अधिक मुझे और कुछ नहीं चाहिए।
तथास्तु, उचित है। अब मुझे जाना चाहिए।
माँ, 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 माँ।
माँ, क्या आप सदा के लिए यहाँ रुकने की कृपा नहीं कर सकती? आप मुझे मनचाहा वरदान देना चाहती है ना, तो मुझे ये वरदान दीजिए कि आपकी छत्र छाया सदा हम पर बनी रहे। कलयुग में सुपथ से भटकने वाली अनेकों संतान होंगी आपकी, उन सभी को आपकी कृपा, दया और ममता की आवश्यकता होगी। आपसे प्रेरणा पाकर ही वो पुनः उचित पथ पर चल सकेंगे। माँ, आपने मुझे वरदान दिया था, मेरे कारण आपके मंदिर की स्थापना होगी, तो माँ अपने इस भक्त को दिए वरदान को सत्य कीजिए। यहाँ स्थापित होकर कलयुग में अपने भक्तों का उद्धार कीजिए माता रानी।
ऐसे भक्त और ऐसे पुत्र को भला कौन माँ छोड़ के जाएगी, मैं भी नहीं चाहती।
आज भगवान ने नहीं, एक भक्त भक्त और उसकी भक्ति ने भगवान को आधार दिया है। नौ माह की मेरी तपस्या में तुम्हारे तप ने मुझे स्थान दिया। पुत्र श्रीधर, आने वाले समय में मैं यहीं त्रिकुट पर्वत पर वास करूंगी।
मेरे स्वयंभू स्वरूप की स्थापना, वही मेरा मंदिर, मेरा दरबार कहलाएगा। वही मेरा मंदिर, मेरा दरबार कहलाएगा।
व्यक्ति यदि सच्चे मन से विकार रहित हो भगवान की शरण में जाते हैं तो भगवान भी उनकी इच्छा का सम्मान करते हैं।